आज की जो वीडियो है वो CSAS PG 2023 के ऊपर है। स्पॉट राउंड के लिए आप सभी लोगों को कैसे अप्लाई करना है, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना डैशबोर्ड ओपन कर लेना है। सबसे पहले लॉगिन करना है। इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा। डायरेक्टली आप जब आओगे लॉगिन करोगे, सबसे नीचे आपको यहाँ पे इस तरीके से शो होगा स्टेटस एक्शन। एक्शन के नीचे आप लोग यहाँ देख सकते हो अप्लाई फॉर अपग्रेड, ठीक है। तो सबसे पहले हम वेबसाइट पर आ जाते हैं। ये जो वेबसाइट है आप लोग देख सकते हो प्रेस रिलीज का। यहाँ पे मैं आप लोगों को पढ़ के बता दूं, ये मैंने ऑलरेडी पढ़ के बता रखा है। मैं बस ये बता दूं कि आप अगर स्पॉट राउंड के लिए अप्लाई कर रहे हो तो 21 सितंबर 5 बजे से पहले शाम के अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। मैं वापस डैशबोर्ड पर आ जाता हूँ। यहाँ पे मुझे apply for spot round first पे क्लिक करना है। फर्स्ट इसलिए क्योंकि अभी पहला ही स्पॉट राउंड अनाउंस हुआ है, सेकंड आएगा अगर सीट वैकेंट होगी, अदरवाइज नहीं आएगा। वैसे आता है, हो सकता है कुछ कोर्सेज के लिए, वैसे आएगा सबके लिए, लेकिन होगा क्या कि सीट अलॉट नहीं होगी सबको, क्योंकि बहुत से मैक्सिमम कोर्स फुल हो जाते हैं, ठीक है। जैसे अभी मैं बात करूँ कई कोर्सेज के अंदर सीटें फुल हो चुकी हैं, लेकिन एलएलबी में अच्छी खासी सीट अभी अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर है, लगभग पचास सीटें हैं, पचास सॉरी फिफ्टी नाइन सीटें हैं अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर। बहुत सारी सीटें अभी वैकेंट है, बहुत कोर्सेज में नहीं है, लेकिन आप सभी लोग अप्लाई कर दो। अप्लाई फॉर में क्लिक करूँगा, यहाँ पे आपका CUET जो नंबर है वो यहाँ पे शो कर देगा, आपका नेम जो है और आपका जो प्रोग्राम का नेम है, ठीक है। प्रोग्राम का नेम यानी जो आपका, आप जिस कोर्स में अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ चीजें हैं जो पढ़ के बता रहा हूँ मैं। I have read the spot guidelines जो है बेसिकली हमने पढ़ चुके हैं, इस पर क्लिक कर देना। स्पॉट गाइडलाइंस में बेसिकली ये है, जो बच्चे ऑलरेडी एडमिटेड हैं और जिन्हें अभी तक सीट नहीं मिली है, दोनों पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। अपग्रेड करना पड़ेगा जो बच्चे ऑलरेडी मतलब एडमिटेड हैं, ठीक है। बाकी जिन्हें सीट नहीं मिली वो डायरेक्टली यहाँ पे अप्लाई करेंगे। Merely applying for spot admission, देखो ये गारंटी नहीं है। देखो अगर सीट वैकेंट होगी तो आपको एडमिशन मिल जाएगा, और ये डिपेंड करता है नंबर पर कि आपके कितनी नंबर आए, ठीक है। और कुछ बच्चे कह रहे थे कि क्या जो बच, जो बच्चे पहले अप्लाई करेंगे क्या उनका पहले एडमिशन होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होता। डीयू के अंदर आप स्पॉट एडमिशन या कोई सा भी एडमिशन हो, यूजी पीजी बीटेक जिसका भी है, सब में जो है बेसिकली कट ऑफ आती है नंबर पे, ठीक है। तो उस पर एडमिशन होता है। यहाँ पे वाली पॉलिसी नहीं है कि आप फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व वाली पॉलिसी नहीं है, ठीक है। ये और it will be mandatory the candidate to take admission. देखो अगर आपको सीट मिल जाती है तो आपको एडमिशन लेना पड़ेगा, मैंडेटरी है, ठीक है। फेलियर टू एक्सेप्ट, आप लोग अगर एक्सेप्ट फेलियर हो जाता है तो आपको सीएसएस राउंड से बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ मैं क्लिक कर देता हूँ। अगर आपको स्पॉट राउंड में सीट मिल जाती है, सीट कम मिलेगी तो नोटिफिकेशन आप लोग देखो, सीट आपको मिलेगी यहाँ पे डेट ऑफ डिक्लेरेशन तेईस सितंबर को आपको यहाँ सीट मिलेगी, ठीक है। तेईस सितंबर दस बजे मॉर्निंग में, ठीक है। डैशबोर्ड पर आता हूँ।
यहाँ पे लिखा है I have verified my selected program, जो है मैंने जो प्रोग्राम सेलेक्ट करा वही है, ठीक है। अब यहाँ पे सबमिट एप्लीकेशन फॉर स्पॉट पे मैं क्लिक कर दूंगा दिया। अभी इस यहाँ पे आइए सबमिशन डेट लिखी आ जाएगी और एप्लीकेशन स्टेटेड यहाँ सबमिटेड आ जाएगा, ठीक है। मैं डैशबोर्ड पर वापस आ जाता हूँ, क्लिक कर देता हूँ। जब हम डैशबोर्ड पे वापस आते हैं यहाँ पे देखो प्रोफाइल, CUET एडमिट कार्ड और या CUET स्कोर कार्ड के बाद स्पॉट एप्लीकेशन आपको दिख जाएगा। मैं क्लिक कर देता हूँ स्पॉट एप्लीकेशन पर। होगी जो आपका एप्लीकेशन नंबर है, अभी आप, आपका एप्लीकेशन नंबर जो है activity names spot round first है, आपका नेम आ जाएगा, फॉर्म नंबर आ जाएगा, सारी चीज़ें आ जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आप सभी को पता चल गया होगा। देखो आप लोग जब स्पॉट एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है तो यहाँ एक कॉलम भी बना आ जाता है, तो आप उसे ज़रूर चेकआउट कर लेना। इस तरीके से पूरा प्रोसीजर होगा, ठीक है। स्पॉट एडमिशन का आपको कैसे अप्लाई करना है, बहुत बड़ा प्रोसीजर नहीं था, लेकिन हाँ इतना ज़रूर था जो नोटिफिकेशन में है। ये पॉइंट जो मैंने आपको दो पॉइंट बताए हैं, एडमिटेड कैंडिडेट को बेसिकली अपग्रेड पर क्लिक करना जो आपके पोर्टल पर आ रहा है। अपग्रेड ऑप्शन उन्हें देखने को मिलेगा जिन्हें अभी तक सीट अलॉट हो चुकी है ड्यू के किसी भी कॉलेज के अंदर कोई सा भी कोर्स। थर्ड पॉइंट में बेसिकली ये है जिन्हें अभी कोई सा भी कोर्स कोई सा भी कॉलेज नहीं मिला है वो यहाँ पे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ये शेड्यूल है। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, अब आपको वेट करना है स्पॉट राउंड के डिक्लेरेशन का। स्पॉट राउंड का जो डिक्लेरेशन है वो 23 सितंबर 10 बजे मॉर्निंग में आ जाएगा। आप लोग पोर्टल यानी डैशबोर्ड लॉगिन करके देख लेना। इसकी सेपरेट वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखी है, समझा रखा है एक पॉइंट, आप चेकआउट कर लेना। वैसे कोई ज़रूरी नहीं है उसे वीडियो को दोबारा चेकआउट करना क्योंकि मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बता दिया है। फिर भी बाकी अगर आप लोग की कोई क्वेरी रहती है तो आप मुझसे Instagram पर पूछ सकते हो, और इंस्टा आईडी का जो लिंक है वो मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है।